This video is for educational and informational purposes only. Mutual funds and stocks talked in this video are purely used as examples. This video is not meant for advisory or recommendation purpose.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kamal Sharma और Alice Blue के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो इस वीडियो में बहुत आसानी के साथ में हम समझेंगे कि आप optionchain को देख के मार्केट ट्रेंड को कैसे पहचान सकते हैं। यस दोस्तों, केवल optionchain की सहायता से मार्केट ट्रेंड को आप पहचान पाएंगे। लेकिन वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल बटन को जरूर प्रेस कर दीजिए। तो सीधे बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम पहचानेंगे कि किस तरह से आप optionchain से पता कर सकते हैं कि मार्केट का डायरेक्शन क्या है, आज किस तरफ मार्केट ट्रेड कर सकता है, क्या मार्केट आज ट्रेंडिंग है, साइडवेज है, अपवर्ड में जा रहा है या डाउनवर्ड में जा रहा है। आपको टेक्निकल्स की सहायता से तो मिलेगा ही जानकारी। हमारे चैनल पे मैंने भी काफ़ी वीडियोस डाले हैं टेक्निकल से रिलेटेड और optionchain से भी रिलेटेड, ऑप्शन से रिलेटेड, जिनसे आप अपनी ज्ञान को बढ़ा सकते हैं, अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। बट टेक्निकल्स के साथ साथ अगर आपने optionchain की रीडिंग को भी अपने trading डिसीजंस के लिए ऐड कर लिया तो ये आपके लिए और भी अच्छा यहाँ पे सुनहरा अवसर दे सकता है और आपकी जो एक्यूरेसी होगी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। तो आज समझते हैं कि optionchain से हम कैसे समझ सकते हैं कि मार्केट किस डायरेक्शन में जा सकता है। इसके लिए आपको जाना है N S E India dot com पे। जाने के बाद आपको यहाँ क्लिक करना है मार्केट डेटा में, और मार्केट डेटा में क्लिक करने के बाद आपको optionchain पे क्लिक करना है। जैसे आप optionchain पे क्लिक करेंगे आपके सामने निफ्टी की optionchain ओपन हो जाएगी। निफ्टी जो कि हमारे यहाँ का मेन इंडेक्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 19,475 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ये optionchain है। बीच में आपको दिखाई दे रही होंगी यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस यानी कि डिफरेंट लेवल्स जिनको हम ट्रेड कर सकते हैं। एक साइड में आपको कॉल का एरिया दिखाई दे रहा है। कॉल यानी कि अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाने का हमको लग रहा है तो हम कॉल साइड में काम करते हैं, और अगर मार्केट लगता है यहाँ से नीचे जा सकता है तो हम यहाँ पे पुट में काम करते हैं। मैं बायर्स के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं, सेलर्स के पर्सपेक्टिव से बात नहीं कर रहा हूं, राइट। तो अब आपने देख लिया कि भाई कॉल और पुट का एरिया आ गया, स्ट्राइक प्राइस आ गई। सबसे जरूरी चीज आपको यहाँ पे दिख रही होगी, अगर आप यहाँ लास्ट कॉलम में जाते हैं दोनों साइड में, तो यहाँ पे आपको ओआई नजर आ रहा होगा। ओआई मतलब open interest, right. Open interest आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। Open Interest का मतलब हुआ कि टोटल ओआई यानी कि कितने कॉन्ट्रैक्ट्स हर एक स्ट्राइक प्राइस पे ट्रेड हो रहे हैं, उनकी टोटल नंबर जो हो रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड हुए हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। और ओआई का बहुत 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 इंपॉर्टेंस है। अगर आप मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं तो वो आपको ओआई का तो रीडिंग समझना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं उसको आप ध्यान से समझिए। आपको क्या करना है, आपको इस पूरी optionchain को सबसे पहले स्क्रॉल डाउन कर देना है और सबसे नीचे आ जाना है। आप सबसे नीचे आने के बाद आपको देखना है कॉल साइड में और पुट साइड में कि टोटल ओआई, सबसे लास्ट कॉलम देखिए, टोटल ओआई का फिगर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा।
अगर दोस्तों कॉल साइड का टोटल ओआई पुट साइड के टोटल ओआई से आपको ज्यादा नजर आए तो आप समझ जाइए कि मार्केट या तो रेजिस्टेंस लेगा या यहां से और भी गिर सकता है। मार्केट के ऊपर जाने की संभावना बहुत कम है। क्यों? क्योंकि टोटल ओआई आपका कॉल साइड में पुट साइड के ओआई से ज्यादा है। और अगर आपको पुट साइड का ओआई कॉल साइड के ओआई से ज्यादा मिल जाए तो आप ये समझ जाइए कि उस दिन मार्केट आपका ऊपर जा सकता है या आपको सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा। अब आपको जब आपने देख लिया कि टोटल ओआई किस तरफ ज्यादा है किस तरफ कम है, अब आपको एक चीज और देखनी है, आपको इन दोनों फिगर्स के बीच का डिफरेंस देखना है। अगर ये डिफरेंस जैसे आज आप देख रहे हैं, आज एक्सपायरी भी है, 10 लाख के करीब आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा डिफरेंस। अगर ये डिफरेंस आपको 1 लाख 2 लाख नजर आता है, उस दिन मार्केट क्या करेगा, उस दिन मार्केट आपका ट्रेंडिंग नहीं होगा, उस दिन मार्केट आपको एक रेंज के अंदर जाता हुआ दिखाई देगा, बहुत टाइट रेंज के अंदर ट्रेड करता हुआ नजर आएगा। बट जैसा कि आज आप देख पा रहे हैं डिफरेंस 10 लाख है। अगर आप अभी जाके मार्केट को देखेंगे तो मार्केट जरूर ट्रेंडिंग हो रहा होगा और वो भी नीचे के साइड में जा रहा होगा, ऊपर जाने की संभावना बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि ये फिगर्स चेंज नहीं होते पूरे दिन में, चेंज होते हैं, लेकिन आपको हर 3 मिनट पे आना है। एनएसई के साइट में जो optionchain है हर 3 मिनट पे अपडेट होती है, फ्री में अवेलेबल है। आइए इसको रिफ्रेश कीजिए, नोट डाउन कीजिए और उसके बाद ट्रेड कीजिए। आप लोग क्या करते हैं, आपको ट्रेड करना है, कॉल में करना है, पुट में करना है, आप सीधे जाते हैं चार्ट्स पे और ट्रेड करना शुरू कर देते हैं। नहीं दोस्तों, जब भी आपको ऑप्शंस में ट्रेड करना है, चाहे इंडेक्स में करना है, स्टॉक्स में करना है, कहीं भी करना है, सबसे पहले आप आइए optionchain में टोटल ओआई को देखिए कि टोटल ओआई किस तरफ ज्यादा है। अगर कॉल का टोटल ओआई ज्यादा है तो आप पुट में ट्रेड्स को ढूंढिए, और अगर पुट का ओआई ज्यादा है तो आप कॉल में ट्रेड्स को ढूंढने की कोशिश कीजिए। तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने कितनी आसानी के साथ में आपको समझाया कि केवल कॉल और पुट के टोटल ओआई को देख के आप पता लगा सकते हैं कि मार्केट किस तरफ जा सकता है, क्या मार्केट रेंज बाउंड रहने वाला है या मार्केट ट्रेंडिंग होने वाला है। और एक ट्रेडर को इन्हीं चीज़ों की जानकारी का पता होना जरूरी है किसी भी ट्रेड को लेने से पहले। तो आशा करता हूं कि वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फिर से मिलेंगे इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.